सुशांत सिंह राजपूत मामले में रिया चक्रवर्ती पर शिकंजा कसता जा रहा है। बिहार पुलिस सुशांत मामले में कोई कोताही नहीं बरतना चाहती है। हर सबूत को इकट्ठा करने में जुटी हुई है। पुलिस ने कहा है कि वो आखिरी दम तक इस केस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। बिहार पुलिस के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने एक्ट्रेस रिया चक्रवर्ती को चेतावनी दी है कि जिस दिन उनके खिलाफ पुलिस को सबूत मिल जाए, उसी दिन हम कहीं से भी उन्हें खोज कर निकाल लेंगे। पांडे ने कहा कि रिया चक्रवर्ती प्राथमिकी में आरोपी हैं और इसीलिए पटना पुलिस उनकी तलाश कर रही है। जिस दिन हम सबूत जुटा लेंगे, उस दिन रिया जहां भी होंगी उन्हें गिरफ्तार कर लेंगे। साथ ही गुप्तेश्वर पांडे ने कहा कि अगर रिया चक्रवर्ती को लगता है कि वो निर्दोष हैं तो फिर उन्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है और वो सामने आकर अपना बयान पटना पुलिस के सामने प्रस्तुत कर सकती हैं। इसी के साथ डीजीपी बोले कि रिया चक्रवर्ती को सामने आना चाहिए और कहना चाहिए कि जांच एजेंसी जो कुछ भी पूछना चाहती है उनसे पूछ ले, ये लुका छिपी का खेल ठीक नहीं है। डीजीपी पांडे ने आगे कहा कि सुशांत मामले में जांच को आगे बढ़ाने के लिए पटना पुलिस मुंबई पुलिस से कई प्रकार के कागजात और सीसीटीवी फुटेज की मांग कर रही है, जिसमें दिक्कत आ रही है।
देखो, खोज लेंगे हम, जरूरत पड़ेगी तो खोज लेंगे। हम अनुसंधान कर रहे हैं, हम साक्ष्य जुटा रहे हैं। जितने साक्ष्य जुटा लेंगे उस दिन कौन नहीं मिलेगा, कहाँ जाएगा, धरती के किसी कोने में होगा कोई, उसको ढूंढ के लाएंगे जी। हम तो लगे हुए हैं, काम थोड़ी बंद किया है। हम इंतजार करेंगे, माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जो आदेश होगा उसका पालन करेंगे। लेकिन हम एक ही बात कहेंगे कि हमें मौका मिल गया, बिहार पुलिस को मौका मिल गया इस केस को देखने का, अनुसंधान करने का। ऐतिहासिक अनुसंधान होगा, पूरी दुनिया देखते रहेगी, सत्य पर से पर्दा उठकर रहेगा, चाहे कोई भी कितना भी बड़ा हो, कितना भी बड़ा रसूख वाला हो, किसी को छोड़ेंगे नहीं जो दोषी होंगे।
देखिए, इसमें रिया चक्रवर्ती ने इस मामले को पटना से मुंबई ट्रांसफ़र करने को बोला है, जबकि पहले वो खुद ही मुंबई पे अविश्वास जता रही थी, कह रही थी कि मामले को सीबीआई में भेजना चाहिए। तो अब जो है वो वापस इस ट्रांसफ़र पिटिशन से मुंबई भेजने की जो बात कर रही है, इसका मतलब क्लियर है कि वो कभी भी सीबीआई में इंटरेस्टेड नहीं थी, कभी भी जेन्युइन इंक्वायरी में इंटरेस्टेड नहीं थी। वो सिर्फ अब चाह रही है कि वापस मुंबई चली जाए, जिसपे कि मामला जो मुंबई पुलिस जिस डिरेल डिरेल तरीके से पूरा इन्वेस्टिगेशन कर रहा है वैसा ही चले। और जहाँ तक केविएट का सवाल है, जब भी पिटिशन फाइल होता है तो रिस्पोंडेंट्स के नाम होते हैं, तो रिस्पोंडेंट अगर चाहता है कि उसकी सुनवाई भी हो before any order is passed by the court, तो वो केविएट डाल सकता है। तो इसमें पिटिशन में सिर्फ स्टेट ऑफ बिहार एंड मेरे क्लाइंट रिस्पोंडेंट्स थे, तो हम दोनों ने केविएट डाला है। महाराष्ट्र को पहले उन्होंने बनाया था रिस्पोंडेंट नंबर थ्री, बट पता नहीं क्यों डिलीट कर दिया। सो अब महाराष्ट्र रिस्पोंडेंट है ही नहीं, बट फिर भी महाराष्ट्र चाहता है कि उनकी सुनवाई हो, तो उनकी सुनवाई हो जाएगी, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है।
देखिए, बिहार के डीजीपी पांडे जी का अब कहना अपनी जगह पर सही है, क्योंकि वो डीजीपी हैं, तो वो ये नहीं कह सकते हैं कि हमारी पुलिस से हमारा विभाग निकम्मा है, इसलिए वो अपनी बचाव में ये बात कह रहे हैं। लेकिन बिहार के लोग और क्या देश के लोग ये ज़रूर जानना चाहते हैं कि आखिर सुशांत सिंह राजपूत ने अपनी जान क्यों दी, क्यों उन्होंने आत्महत्या किया, क्या दबाव था उनके ऊपर, किस तरह का माहौल माहौल था, ये तमाम चीज़ को जानने का अधिकार आ, सभी को है और ख़ासतौर पर बिहार वासियों को ज़्यादा है, चूँकि सुशांत सिंह राजपूत बिहार से संबंधित थे।
इसमें मुंबई पुलिस भी अपनी जांच कर रही है और बिहार पुलिस भी जांच कर रही है, दोनों तरफ से। और दोनों की जांच का क्या नतीजा आता पहले वो आ जाए, इसके बाद ही कोई इस पे जो है आगे विचार व्यक्त करने चाहिए। अभी जब दोनों पुलिस लोगों के बयान ले रही हैं, सारे स्टेटमेंट ले रही, तो उसकी प्रतीक्षा करनी चाहिए।
सुशांत सिंह के पिता ने पटना पुलिस में दर्ज मुकदमा कराया है, जिसकी वजह से पटना पुलिस मुंबई गई हुई है। यद्यपि मुंबई की पुलिस का सहयोग करने का इस समय तक कोई इरादा नहीं चाहेंगे तो बिहार सरकार सीबीआई इंक्वायरी कराने के लिए।